गुड इवनिंग स्टूडेंट, स्टार्ट करेंगे हम आज का टॉपिक। और आज का टॉपिक हमारा वही AIPMT 2009 question paper है, ये पार्ट फोर है। इससे पहले मैं तीन पार्ट में इनकी थर्टी टू क्वेश्चन सॉल्व करा चुकी हूँ, अगर आपने नहीं देखा है तो आप उनको देख सकते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करने जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस अकर्स इन। जो ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस है वो किसके अंदर होती है? ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस का मतलब है जहाँ पर ऑक्सीजन लिबरेट होती है। और आपको पता है ऑक्सीजन कहाँ से लिबरेट होती है फोटोसिंथेसिस में? वाटर से। सो, जितने भी एल्गी है, प्लांट्स हैं या ब्लू ग्रीन एल्गी है, एल्गी सारे प्लांट्स और blue green algae B G A short में हम इसको बोलते हैं, ये सारे ऑक्सीजनिक होते हैं। इसके अलावा जो बच जाते हैं बैक्टीरिया, जितने भी सल्फर, पर्पल सल्फर बैक्टीरिया जितने भी बच जाते हैं वो आ, क्या यूज़ करते हैं? वो हाइड्रोजन सल्फाइड को यूज़ करते हैं और उसमें से क्या निकालते हैं? सल्फर। तो वो एन ऑक्सीजेनिक होते हैं, इसको हम बोलते हैं एन ऑक्सीजेनिक। ठीक है, तो एन का मीन्स आ गया जहाँ ऑक्सीजन लिबरेट नहीं हो रही है। सो यहाँ पे क्लोरोबियम, क्रोमेटियम, रोडोस्पाइरिलम ये तीनों एन ऑक्सीजेनिक है। एन ऑक्सीजेनिक यानी सल्फर रिलीज करते हैं हाइड्रोजन सल्फाइड को यूज़ करके। एक ऑसिलेटोरिया है जो ब्लू ग्रीन एल्गी है जो ऑक्सीजन को लिबरेट करता है। ठीक है, सो ये आ, जो ऑसिलेटोरिया है वो ब्लू ग्रीन एल्गी है और ये ऑक्सीजन लिबरेट करता है। जो रोडोस्पाइरिलम है, ये रोडोस्पाइरिलम नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करता है एनारोबिक कंडीशन में। ये free living nitrogen fixing bacteria है। तो इसके बारे में भी कई बार क्वेश्चन आ जाता है, इसलिए आपको पता होना चाहिए कि रोडोस्पाइरिलम एनारोबिक कंडीशन में जो है वो free living nitrogen fixing bacteria है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, a fruit develop from hypanthodium inflorescence is called. So ये क्या है student, hypanthodium inflorescence. Hypanthodium inflorescence क्या होता है? इसमें जो रिसेप्टिकल है वो एक कैविटी के फॉर्म में आ, जो है वो अंदर की तरफ एक कैविटी इसमें डेवलप हो जाती है, इस तरह से, इस तरह से स्ट्रक्चर इसकी बन जाती है, जहाँ पर सारे फ्लावर, मेल फीमेल फ्लावर यहाँ पर लगे रहते हैं इस तरह से, और ये कैविटी के फॉर्म में एक बन जाता है आ, जो स्ट्रक्चर। तो रिसेप्टिकल जो है वो इस तरह से एक कैविटी डेवलप हो जाती है जिसके अंदर फ्रूट डेवलप होता है। तो ये यहाँ पर ये फ्रूट डेवलप होता है और ये किसके अंदर देखने को मिलता है? फिग के अंदर, अंजीर, अंजीर के हमें अंदर ये देखने को मिलता है। और ऐसे फ्रूट को जहाँ पर कि जो रिसेप्टिकल है वो अंदर एक कैविटी के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाए और उसमें एक फ्रूट डेवलप हो जाए तो इसको बोलते हैं हम साइकोनस। ये इसका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट है, जहाँ पर रिसेप्टिकल जो है वो एक कैविटी के फॉर्म में अंदर डेवलप हो रहा है जिसके अंदर फ्रूट डेवलप होगा। तो यहाँ पर मेल फीमेल फ्लावर दोनों प्रेजेंट होते हैं और ये कहलाता है साइकोनस, यानी इसका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। The annular and spirally thickening thickened conducting element generally develop in the protoxylem when the root और स्टेम इज, कब डेवलप होंगे? एनुलर और स्पाइरली का मतलब है कि एनुअल रिंग्स और एनुअल मतलब ऐसे राउंड राउंड स्ट्रक्चर डेवलप होंगे स्पायरली में, इस तरह से स्पायरल्स के फॉर्म में डेवलप होंगे जाइलम के अंदर। तो ये कब डेवलप होंगे? जब वो मैच्योर होगा। प्रोटोजाइलम जब मैच्योर होगा तब ये हमारा थिकनिंग उसके अंदर आएगी और ये डेवलप होगा। तो इसका जो सेकेंड ऑप्शन है मैच्योरिंग, ये करेक्ट ऑप्शन है कि मैच्योरेशन के टाइम पर, क्योंकि जब सेकेंडरी ग्रोथ होती है तभी प्रोटोजाइलम बनते हैं, जाइलम डिवाइड होता है प्रोटोजाइलम मेटाजाइलम में, तब उसके अंदर ये रिंग्स जाइलम के अंदर फॉर्म होते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। द फ्लोरल फॉर्मूला, ये जो फ्लोरल फॉर्मूला है K five C five A five G two is that of, किसका है ये? ये मैंने मॉर्फोलॉजी पे इसमें बहुत वीडियो डाली हुई है जिसमें आपको कैसे इजीली याद करना है आप उसमें देख सकते हैं। उसमें मैंने ट्रिक्स भी दी हैं कि आप कैसे फ्लोरल फार्मूला याद कर सकते हैं, पर यहाँ पर मैं बता देती हूँ इसको। ये सोलेनेसी फैमिली का है, सोलेनेसी और सोलेनेसी के लिए मैंने ट्रिपल फाइव आपको बताया था, अगर आपने वो मेरी वीडियो देखी है ट्रिपल फाइव, देखो K five C five A five, तो ट्रिपल फाइव फॉर्मूला मैंने दिया था। और यहाँ पर ये जो है वो एपीपेटलस कंडीशन होती है, यानी ये ऊपर ऐसे जुड़ा हुआ है, मीन्स जो स्टेमन्स हैं वो पेटल के साथ अटैच्ड हैं, और ये सोलेनेसी फैमिली का फॉर्मूला है। तो आपको अगर ये फॉर्मूले याद हैं और उसके एग्जाम्पल्स याद हैं तो आप इजीली ये वाले क्वेश्चन कर पाएंगे। तो ये एन सी ई आर टी का ही क्वेश्चन है। सो ये टोबैको इसका फर्स्ट एग्जाम्पल है सोलेनेसी का, और आप इसको मेरी मॉर्फोलॉजी वाली वीडियो में भी देख सकते हैं कैसे इनको लर्न करना है। ठीक है, सो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। An example of axile placentation is, so axile placentation का एग्जाम्पल क्या है? प्लेसेंटेशन बेसिकली होता है क्या है? Arrangement of ovule within the ovary. Ovary के अंदर जो ओव्यूल का अरेंजमेंट होता है उसको हम बोलते हैं प्लेसेंटेशन। सो उस प्लेसेंटेशन में देखिए कैसे कौन कौन से होते हैं। मार्जिनल होता है एक तो, मार्जिनल जहाँ जो कि मटर के अंदर मिलता है, जो बिल्कुल साइड में आपने देखा होगा मटर किस तरह से लगी रहती है इसको मार्जिन पर। फिर उसके बाद एक होता है मार्जिनल, मार्जिनल के बाद आता है आपका आ, अगर हम देखें तो बेसल। बेसल बिल्कुल एक बेस, बेस पे इस तरह से ओव्यूल होता है, जैसे मैरीगोल्ड के अंदर बेसल प्लेसेंटेशन हो गया, आर्गिमोन, आर्गिमोन के अंदर पैराइटल प्लेसेंटेशन हो गया। पैराइटल में क्या होता है, ये बिल्कुल साइड वॉल पे इस तरह से अटैच्ड होते हैं साइड में, ठीक है, और जो ओव्यूल होते हैं। और डायंथस और प्रिमरोज, डायंथस और प्रिमरोज में फ्री सेंट्रल होते हैं, यानी सेंटर में ओव्यूल्स इस तरह से प्रेजेंट होते हैं बिल्कुल फ्रीली। लेमन के अंदर आपने अक्सर देखा होगा घर में अगर आप लेमन को कट करें या टमाटो को कट करें तो एक्साइल प्लेसेंटेशन देखने को मिलता है, बिल्कुल इस तरह से सेप्टा होते हैं और यहाँ पर एक्साइल यानी यहाँ पर ओव्यूल्स प्रेजेंट होते हैं एक्साइल में इस तरह से। तो मार्जिनल मटर में आप देख सकते हैं, मैरीगोल्ड में आप बेसल देख सकते हैं, आर्गिमोन में आप पैराइटल देख सकते हैं, डायंथस और प्रिमरोज में फ्री सेंट्रल देख सकते हैं, लेमन में एक्साइल, लेमन और टोमेटो में आप एक्साइल आराम से घर में देख सकते हैं। तो ये हो गया प्लेसेंटेशन।
So next question, in barley stem vascular bundles are. Barley stem के अंदर वस्कुलर बंडल कैसे होते हैं? तो पहले तो आपको पता होना चाहिए कि बार्ले क्या है, डाइकॉट है या मोनोकॉट है। अगर आपको ये पता है कि बार्ले डाइकॉट है या मोनोकॉट है तो आप आराम से उसको कर लेंगे। सो डाई बार्ले जो है वो मोनोकॉट है। जैसे राइस, वीट, मेज़, जितने भी ग्रेन्स हैं वो क्या होते हैं, मोनोकॉट। अब मोनोकॉट होते हैं तो उसके अंदर जो वस्कुलर बंडल, जैसे ये एक वस्कुलर बंडल है, तो यहाँ पर क्या होता है, फ्लोएम एंड जाइलम, ठीक है। तो इनके बीच में यहाँ पर कैम्बियम होता है। अगर तो कैम्बियम प्रेजेंट है, इसको बोलते हैं हम कैम्बियम। कैम्बियम अगर प्रेजेंट है तो ये ग्रोथ करेगा, और ग्रोथ करेगा तो ऊपर सेकेंडरी फ्लोएम और नीचे सेकेंडरी जाइलम बनाएगा, ठीक है। तो इस ऐसे वस्कुलर बंडल जहाँ पर secondary xylem and secondary phloem बनते हैं वो कहलाते हैं ओपन, ठीक है। और जहाँ पर वस्कुलर बंडल के अंदर खाली जाइलम एंड फ्लोएम प्रेजेंट हो और कैम्बियम प्रेजेंट ना हो, ऐसे वस्कुलर बंडल को हम बोलते हैं क्लोज्ड। और ये क्लोज किसमें होते हैं, जिनमें सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होती। और सेकेंडरी ग्रोथ किसमें नहीं होती, मोनोकॉट्स में। और ये वस्कुलर दूसरा करेक्टरिस्टिक फीचर क्या है कि वस्कुलर बंडल जो है वो बिल्कुल ऐसे स्कैटर्ड रहते हैं, ऐसे पूरा कहीं कहीं पे भी स्कैटर्ड रहेंगे। पर डाइकॉट के अंदर वस्कुलर बंडल एक रिंग के अंदर अरेंज रहते हैं, बिल्कुल इस तरह से, ठीक है। तो मोनोकॉट में क्या होंगे, एक तो सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होगी, दूसरा स्कैटर्ड रहेंगे, और डाइकॉट के अंदर एक रिंग में अरेंज रहते हैं और सेकेंडरी ग्रोथ होती है, यानी वस्कुलर बंडल ओपन होते हैं। तो अब बारले आपको पता चल गया मोनोकॉट है, कैसे होती है फीचर वो मैंने आपको बता दी, यानी क्या होंगे, क्लोज्ड एंड स्कैटर्ड, यानी इसका थर्ड ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। Aerobic respiratory pathway is appropriate term. Aerobic जो रेस्पिरेशन है उसको हम एम्फीबोलिक पाथवे बोलते हैं, क्योंकि इसके अंदर दोनों प्रोसेस होती हैं, एनाबॉलिक भी और कैटाबॉलिक भी। एनाबॉलिक का मतलब है किसी चीज़ की सिंथेसिस होना, ठीक है, और कैटाबॉलिक का मतलब है किसी चीज़ का ब्रेकडाउन होना। इन दोनों को मिला के हम बोलते हैं एम्फीबॉलिक भी बोल सकते हैं या मेटाबॉलिज्म बोल सकते हैं। तो आपने देखा होगा कि जब रेस्पिरेशन की प्रोसेस होती है तो पहले सारा ब्रेकडाउन होता है, जैसे कार्बोहाइड्रेट है, प्रोटीन है, फैट है, उन सबको ब्रेकडाउन होता है। जैसे कार्बोहाइड्रेट का ग्लूकोज में, फैट का फैटी एसिड एंड ग्लिसरॉल में, प्रोटीन का अमीनो एसिड्स में। और उसके बाद मान लो जो फैटी एसिड है वो एसिटिल कोएंजाइम में कन्वर्ट होता है और उस फॉर्म में वो एंटर करता है। तो इसलिए यहाँ पर कैटाबॉलिक प्रोसेस भी होती है और एनाबॉलिक भी प्रोसेस। मान लो प्रोटीन बनाना है तो अमीनो एसिड को लेकर के वापस से प्रोटीन बनाएंगे, तो इसलिए इस पाथवे को हम बोलते हैं एम्फीबॉलिक पाथवे, यानी इसका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे हम बढ़ते हैं। Palisade parenchyma is absent in. Palisade parenchyma किस में एब्सेंट होता है? तो आपको पता होना चाहिए कि पैलिसेड पैरेन्काइमा और स्पंजी पैरेन्काइमा में लीफ में जो डाइकॉट की लीफ होती हैं उनके अंदर यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर तो प्रेजेंट होती है ये एपिडर्मल सेल्स, ऊपर होती है क्यूटिकल की लेयर, ठीक है, नीचे ओपन होता है क्योंकि यहाँ पर स्टोमेटा प्रेजेंट है, ठीक है। और यहाँ पर इस तरह से पैलिसेड पैरेन्काइमा इस तरह से अरेंज होता है, बीच में वस्कुलर बंडल आ जाते हैं और फिर यहाँ पर ये स्पंजी पैरेन्काइमा होता है, ठीक है, पैलिसेड एंड स्पंजी पैरेन्काइमा। तो ये डाइकॉट्स के अंदर तो ऐसा होता है, पर मोनोकॉट के अंदर ये डिफ्रेंशिएशन नहीं होता पैलिसेड का और स्पंजी का। सो इसमें हमें देखना है कि एब्सेंट पूछ रहा है ना, मीन्स मोनोकॉट पूछ रहा है। सो मोनोकॉट कौन सा है यहाँ पर, मोनोकॉट हमें देखना है कि कौन सा है। तो यहाँ पर सॉर्गम जो है वो मोनोकॉट है, इसके अंदर पैलिसेड पैरेन्काइमा एब्सेंट होगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। Reduction in vascular tissue, mechanical tissue and cuticle is a characteristic of. अब आप देखिए reduction in vascular tissue, mechanical tissue, cuticle. Cuticle की भी जरूरत नहीं है। क्यूटिकल की किसको जरूरत होती है? जो एरियल पार्ट पे रहते हैं, यानी बाहर रहते हैं, लैंड पे रहते हैं और डेजर्ट में रहते हैं, उनको बहुत ज़्यादा थिक चाहिए। लैंड में रहते हैं उनको चाहिए क्योंकि वाटर लॉस को रोक सके। वस्कुलर टिश्यू भी चाहिए उनको क्योंकि जितने भी प्लांट्स हैं बिना वस्कुलर टिश्यू के फूड का और वाटर का मूवमेंट नहीं होगा। मैकेनिकल सपोर्ट भी चाहिए। पर एक हाइड्रोफाइट्स ऐसे हैं, यानी जो पानी के अंदर जो रहते हैं प्लांट्स, उनको इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वहाँ पे वाटर के अंदर प्रेजेंट है, वाटर लॉस की कोई वो नहीं है। दूसरा वस्कुलर टिश्यू भी नहीं चाहिए और मैकेनिकल स्ट्रेंथ भी नहीं चाहिए। तो इसका एग्जाम्पल क्या हो गया, first hydrophyte. So next question की तरफ आगे बढ़ते हैं। Anatomically fairly old dicotyledons root is distinguish from the dicotyledon stem by. हम डाइकोटिलेडन, ये ये क्वेश्चन बहुत बार आता है स्टूडेंट, डाइकोटिलेडन स्टेम और रूट को आप कैसे डिस्टिंग्विश कर सकते हो? तो हम प्रोटोजाइलम के बेसिस पर कर सकते हैं। प्रोटोजाइलम अगर बाहर की तरफ प्रेजेंट है, देखो ये है बड़ा वाले, जो बड़े वाले मेटाजाइलम और छोटे वाले प्रोटोजाइलम। तो अगर प्रोटोजाइलम बाहर की तरफ प्रेजेंट होते हैं तो ये कंडीशन कहलाती है एक्सार्च, ठीक है। अंदर की तरफ हो गए मेटाजाइलम, ये हो गया मेटा और ये हो गया प्रोटो। तो प्रोटोजाइलम अगर बाहर की तरफ है तो कहलाते हैं एक्सार्च, और ये एक्सार्च कंडीशन किस में होती है, रूट में, ठीक है। और अगर इसी को हम उल्टा कर दें कि प्रोटोजाइलम अंदर है और मेटाजाइलम बाहर है, प्रोटोजाइलम यहाँ है, मेटाजाइलम यहाँ है, ठीक है, तो ये कंडीशन कहलाती है एंडार्च, और एंडार्च किस में होती है, स्टेम में, ठीक है। तो एक्सार्च कंडीशन होती है रूट में, आप ऐसे याद रख लो याद करने के लिए कि रूट जो है वो बाहर की तरफ इस तरह से मूव करती हैं तो इसमें एक्सार्च कंडीशन होती है, नहीं ये प्रोटोजाइलम बाहर होता है, और स्टेम में अंदर की तरफ होता है प्रोटोजाइलम, तो एंडार्च इसका बिल्कुल अपोजिट हो गया। तो हम किसकी पोजीशन पर देख के पता कर सकते हैं, प्रोटोजाइलम की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं हम student. Cyclic phosphorylation result in the formation of, cyclic जो फोटोफॉस्फोरिलेशन होता है उसमें खाली साइकिल की तरह जो है वो पी सेवन हंड्रेड होता है, ये इलेक्ट्रॉन इसमें से निकलते हैं वापस इसी के पास आते हैं, तो यहाँ पर सिर्फ एटीपी की सिंथेसिस होती है, कोई एनएडीपीएच नहीं बनता, ये फोटोसिंथेसिस एनएडीपीएच की फॉर्मेशन नहीं होती, वाटर की ब्रेकडाउन नहीं होती है, सिर्फ एक एटीपी का फॉर्मेशन होता है, एनएडीपीएच भी नहीं बनता, ना ऑक्सीजन लिबरेट होती है, ना एनएडीपीएच बनता है, और जो है इसमें सिर्फ एटीपी बनता है, एनएडीपीएच भी नहीं बन रहा और ना ऑक्सीजन लिबरेट होती है। सो इसमें फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट है कि सिर्फ इसमें एटीपी की फॉर्मेशन होती है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। Next question, in a standard ECG which one of the following alphabet is the correct representation of the respective activity of the human heart. तो अगर आपको ईसीजी का स्ट्रक्चर याद है, अगर हम ईसीजी का स्ट्रक्चर देखें तो ईसीजी के स्ट्रक्चर में देखिए इस तरह से पी फिर क्यू आर एस टी, ये एक वेव हो गई। फिर आगे चलते हैं P Q R S T, तो ये होता है पी, फिर होता है क्यू आर एस और फिर टी। तो पी होता है डीपोलराइजेशन ऑफ अट्रिया, ये होता है डीपोलराइजेशन ऑफ वेंट्रिकल और ये होता है रीपोलराइजेशन ऑफ वेंट्रिकल। ये depolarisation of ventricle and repolarisation of atria होता है। तो हम देखते हैं क्या दे रहा है, पी को दे रहा है डीपोलराइजेशन ऑफ अट्रिया, ठीक है, हमने यही बोला डीपोलराइजेशन ऑफ अट्रिया, ठीक है। तो ये हमारा करेक्ट ऑप्शन हो गया, पहले ही पता चल गया, आगे जाने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि हमने पहले ही बोला पी क्या है, डीपोलराइजेशन ऑफ अट्रिया। तो ये हो गया आपका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन हो गया। तो ये हमारे क्वेश्चन हो गए स्टूडेंट, आपको समझ में आ गए होंगे। तो आगे के पार्ट में हम आगे के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। Thank you, thanks for watching, please like, subscribe and share. Thank you.